आज अपन बनाएंगे ककड़ी और टामटर की सब्जी जिसको राजस्तान में तरकाकड़ी भी बोलते हैं ककड़ी और टामटर की सब्जी बहुत ही स्वाधिस्ट बनती हैं सब्जी बनाने से पहले मेरे TRC Kitchen चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा और बाजू गंटे के भी दबा दीजेगा ताकि अगली वीडियो आए तो सबसे उपर नौटिकेशन मिल जाए लाइक भी कर देना चलो सुरू करते हैं ककड़ी की सब्जी बनाना सबसे पहले ककड़ी को गोल गोल आकार में तोके काट लेंगे गोल गोल आकार में ककड़ी बहुत ही साधिस्ट बनती है सब ककड़ी को गोल गोल काटेंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना एक एक करके मैंने सब ककड़ी को गोल गोल काट लेना है अब हम टामाटर को काटेंगे एक ककड़ी और एक टामाटर आको काट के दिखा देरों ताकि अब मेरे इसाब सब काट सके टामाटर को भी ना चोटा ना बड़ा मेडियोम साइज इस्ट काट लेना है अब हम टामाटर और ककड़ी को काट लिया है अब चलेंगे गेस की तरफ मेरे को ककड़ी और टामाटर काट लिया है अब हम इसमें तीन चमच तेल डालेंगे अब हम इसमें तीन चमच तेल डालेंगे जादा चमच जीरा डाल देंगे और सब से पहले हम इसमें ककड़ी को डालेंगे ककड़ी को डाल के करीब दो-तीन मिनट पकाना है तकन लगा के दो-तीन मिनट उटा के देखेंगे और मिक्स करेंगे अब हम इसमें टामाटर डाल देंगे जो मैंने तीन टामाटर ले ते हो मैंने काट लिये और करीब 300 ग्राम मैंने ककड़ी लिये है और करीब 1500 ग्राम टामाटर लिये बहुती स्वादिष्ट बनती है ककड़िटा वाटर की सबजी आपके उदर इसको क्या बोलते हैं मेरे को कॉमेंड में बताईएगा और आपके घर पे जरूर ट्राई कीजेगा अब हम इसमें मसाला डालेंगे डैट चमच मिर्ची डाल देंगे और एक चमच दनिया डाल देंगे और हाप टी स्पून हल्दी डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे अब हम इसको मिक्स कर लेंगे मसालों को अची तरह से मिक्स कर लेना है और दीमी आज में पकाना है अगर जले तो खलका थोड़ा पानी डाल देना है क्योंकि पानी इसमें बाद में एड होता है अभी मैं थोड़ा सा ही पानी डालूंगा और इसको करीब हगी दो मिनट पकाऊंगा ड़कन लगा के ताकि सब्जी अच्छी तरह से पक जाए मसाले भी दो मिनट हो गया है मिक्स करके देखेंगे अब हम इसमें कित्ता आपको काड़ा रखना या कित्ता ग्रेवी रखना उत्ता पानी डाल दीजीगा मैंने करी दो गिलास पानी डाला है अब इसको और ड़कन लगा के करी तीन मिनट पकाएंगे ड़कन लगा देंगे तीन मिनट पका देंगे तीन मिनट हो गया है सबजी में अच्छा उबाल आ गया है बहुत ही देखो टेस्टी और ग्रेवी सबजी बनी है मेरे अंदाज में बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे और खाते रह जाएंगे अधिने इसमें आदा टीश्पून गरम मसाला डाल दूगा जो सबजी मसाला उता है गरमे अधिनली सबजी बन के रडी हो गई है अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे सबजी खाने के लिए रडी है आप खाये ककड़ी टामाटर की सबजी मिलते हैं अगली नई रेसिपी में मेरे चैनल को सब्सक्राइबर और बेल आइकन दबा के रखेगा धनिया जाए